नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप मनोज कुमार शर्मा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, उनकी सरकार की प्राथमिकता गरीबों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराना है। गृहमंत्री अमित शाह ने कहा, केंद्र के सक्रिय उपायों से माओवादी गतिविधियों पर बहुत हद तक रोक लगी। केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहा, अनुच्छेद 370 को निरस्त करने से जम्मू कश्मीर आतंकवादी हॉटस्पॉट से पर्यटक हॉटस्पॉट बना। इस वर्ष नवंबर में लैपटॉप, टैबलेट और निजी कंप्यूटर के आयात के लिए वैध लाइसेंस की आवश्यकता होगी। और AKASHVANI आज की शाम अटारी सीमा पर युवाओं और सुरक्षा बलों के जवानों के साथ भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता का उत्सव मना रहा है। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि देश के सभी गरीब भाई बहनों को स्तरीय स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराना सरकार की प्राथमिकता है। स्वास्थ्य मंत्री के एक ट्वीट के जवाब में श्री मोदी ने इस बात पर संतोष व्यक्त किया है कि देश के करोड़ों लोगों को डिजिटल स्वास्थ्य सेवा का पूरा लाभ मिल रहा है। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने एक ट्वीट में कहा था कि राष्ट्रीय गैर संचारी रोग कार्यक्रम के तहत अब तक पाँच करोड़ से अधिक आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाते बनाए जा चुके हैं। इसके तहत चौदह अंकों वाली विशिष्ट पहचान संख्या जारी की जाती है। इसे देश भर में स्वास्थ्य सेवा प्रदाता मान्यता देते हैं। गृहमंत्री अमित शाह ने कहा है कि देश का विकास और इसका भविष्य सीधे तौर पर राष्ट्रीय राजमार्गों के विकास से जुड़ा हुआ है। उन्होंने ये बात आज भुवनेश्वर में लोक सेवा भवन में एक कार्यक्रम में कही। श्री शाह ने राष्ट्रीय राजमार्ग तिरपन पर कामाख्या नगर डुबुरी खंड को चार लेन का बनाने और कालाहांडी जिले में मोटर से बन्नेर लड्डू गांव जाने वाली सड़क को चौड़ा और बेहतर करने के कार्यक्रम की आधारशिला रखी। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार ने पिछले नौ वर्षों में बुनियादी ढांचा विकास के लिए कई काम किए हैं। श्री शाह ने कहा है कि केंद्र की सक्रियता के कारण ओडिशा सहित देश भर में माओवादियों की गतिविधियों को काफी हद तक नियंत्रित किया जा चुका है। श्री अमित शाह ने कहा है कि ओडिशा सरकार ने माओवाद के मुद्दे पर हमेशा केंद्र को सहयोग दिया है। उन्होंने आपदा प्रबंधन और माओवाद नियंत्रण के मामले में ओडिशा सरकार को एक रोल मॉडल बताया। अनुच्छेद 370 को समाप्त किए जाने के चार वर्ष पूरे होने पर गृहमंत्री ने इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भूमिका की प्रशंसा की और कहा है कि वर्ष 2019 में आज ही के दिन जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देने वाले इस अनुच्छेद को समाप्त कर दिया गया था। श्री शाह ने कहा है कि अनुच्छेद 370 को वापस लेने के ऐतिहासिक फैसले के लिए देश की जनता प्रधानमंत्री के प्रति कृतज्ञ है। इस अवसर पर ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक भी उपस्थित थे। श्री अमित शाह ने आज दोपहर बाद भारतीय जनता पार्टी के नवनियुक्त अधिकारियों के साथ अगले वर्ष के लोकसभा और राज्य विधानसभा चुनाव की रणनीति पर भी चर्चा की।
राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण एनएचए ने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के अंतर्गत अपनी डिजिटल स्वास्थ्य प्रोत्साहन योजना की अवधि को इस वर्ष 31 दिसंबर तक बढ़ा दिया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि डिजिटल स्वास्थ्य प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत डिजिटल स्वास्थ्य रिकॉर्ड की संख्या और रोगियों के आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाते के नंबरों से संबंधित डिजिटल स्वास्थ्य रिकॉर्ड पर चार करोड़ रुपए तक का प्रोत्साहन दिया जा चुका है। इस योजना के अंतर्गत अस्पतालों और नैदानिक प्रयोगशालाओं तथा डिजिटल स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान करने वालों को प्रोत्साहन दिया जाता है। डिजिटल स्वास्थ्य प्रोत्साहन योजना का शुभारंभ इस वर्ष जनवरी में किया गया था। स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह भी कहा है कि यह योजना देश भर में स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करने वाले डिजिटल स्वास्थ्य प्रौद्योगिकियों को अपनाने को बढ़ावा देने में उत्तर प्रेरक के रूप में काम करती है। विनिर्माण में इस योजना के तहत 1205 स्वास्थ्य केंद्र पंजीकृत हुए हैं, जिनमें से पाँच सौ सड़सठ सरकारी और 638 गैर सरकारी अस्पताल है। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 को निष्प्रभावी किए जाने की आज चौथी वर्षगांठ है। अगस्त 2019 में आज ही के दिन तत्कालीन जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देने के अनुच्छेद 370 के प्रावधानों को केंद्र सरकार ने निष्प्रभावी कर दिया था। इस राज्य को अलग अलग दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया था। ये केंद्र शासित प्रदेश है जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख। इससे पहले जम्मू कश्मीर देश में एकमात्र ऐसा प्रदेश था जिसमें अस्थायी व्यवस्था के रूप में अनुच्छेद 370 के प्रावधान से प्रदेश को विशेष स्वायत्त दर्जा मिला हुआ था। अनुच्छेद 370 को निष्प्रभावी किए जाने के बाद सभी केंद्रीय कानून और विभिन्न कल्याणकारी योजनाएँ जम्मू कश्मीर में लागू हो गई। इस निर्णय से क्षेत्र में निवेश को आकर्षित करने का मार्ग प्रशस्त हुआ, जिससे विकास में तेजी आई। केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहा है कि अनुच्छेद 370 को निष्प्रभावी बनाए जाने से जम्मू कश्मीर की नई यात्रा की शुरुआत हुई है और यह क्षेत्र आतंकियों के हॉटस्पॉट के स्थान पर पर्यटकों का हॉटस्पॉट बनते जा रहा है, जिससे पहली बार रोजगार और विकास को प्राथमिकता मिल रही है। श्री रेड्डी ने एक ट्वीट में कहा है कि जी ट्वेंटी की बैठकों के आयोजन से पर्यटकों की संख्या बढ़ी है और जम्मू कश्मीर शांति और समृद्धि के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा है कि ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दृढ़ इच्छा शक्ति थी जिससे एक राष्ट्र एक संविधान का वादा पूरा किया गया। त्रिपुरा भी आज़ादी का अमृत महोत्सव के एक वर्ष पूरे होने के अवसर पर मेरी माटी मेरा देश अभियान में शामिल होगा। सूचना और संस्कृति सचिव डॉक्टर प्रदीप चक्रवर्ती ने कल राजधानी अगरतला में ये जानकारी दी। ये अभियान जन भागीदारी के साथ 9 से 30 अगस्त तक देश भर में चलाया जाएगा। श्री चक्रवर्ती ने कहा है कि इस दौरान स्वतंत्रता सेनानियों और रक्षा विभाग, अर्धसैनिक बल तथा पुलिस बल के रूप में काम करते हुए अपने प्राण न्यौछावर करने वाले वीरों को श्रद्धांजलि देने के लिए कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे।
उन्होंने कहा है कि ऐसे स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान के लिए हर ग्राम पंचायत, ग्राम समिति, नगर पंचायत और नगर पालिका से स्मृति पिट्टी भी लाई जाएगी। श्री चक्रवर्ती ने कहा है कि कार्यक्रम स्थलों में आम लोगों को पंच प्राण का संकल्प दिलाने की व्यवस्था की जा रही है। केंद्र सरकार ने कहा है कि लैपटॉप, टैबलेट और निजी कंप्यूटर के आयात के लिए इस वर्ष की पहली नवंबर से वैध लाइसेंस की आवश्यकता होगी। विदेश व्यापार महानिदेशालय की एक अधिसूचना में कहा गया है कि आयात का माल इस वर्ष 31 अक्टूबर तक प्रतिबंधित आयात के लिए लाइसेंस के बिना क्लियर किया जाएगा। केंद्र ने कहा है कि टैबलेट और लैपटॉप जैसे कि IT hardware के आयात पर कोई प्रतिबंध नहीं है। ऐसे उपकरण कंपनियों या व्यापारियों द्वारा वैध लाइसेंस प्राप्त करने के बाद आयात किए जा सकते हैं। विदेश व्यापार महानिदेशालय ने एक पोर्टल तैयार किया है, जिस पर लाइसेंस प्राप्त करने के लिए कंपनी और व्यापारी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। भारत के पास IT hardware उपकरण के विनिर्माण की पर्याप्त क्षमता और सामर्थ्य है, जिससे और अधिक उत्पादन को बढ़ावा मिलेगा। जी ट्वेंटी की भारत की अध्यक्षता के उपलक्ष्य में आकाशवाणी दिल्ली ने आज शाम पंजाब के अटारी बॉर्डर पर युवाओं के साथ मिलकर एक रंगारंग देशभक्ति कार्यक्रम का आयोजन किया है। ये कार्यक्रम दोपहर बाद चार बजे से शुरू हो गया है। कार्यक्रम में नेहा वस्त खंकरियाल अपनी टीम के साथ देशभक्ति गीत प्रस्तुत करेंगी। इसमें विभिन्न भाषाओं में हिंदी देश के निवासी सभी जन एक है, गीत और वंदे मातरम की प्रस्तुति भी शामिल है। कार्यक्रम के दौरान जी ट्वेंटी गान आकर्षण का केंद्र रहेगा। कार्यक्रम में अमृतसर के खालसा कॉलेज के विद्यार्थी गिद्दा और भांगड़ा नृत्य के ज़रिए एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य को दर्शाएँगे, क्योंकि जी ट्वेंटी की भारत की अध्यक्षता की मूल विषय वस्तु भी यही है। कार्यक्रम के दौरान बीटिंग रिट्रीट में सीमा सुरक्षा बल के जवान शामिल होंगे। आकाशवाणी की ओर से 8 अगस्त को हरियाणा के गुरुग्राम में द्रोणाचार्य कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में कई कार्यक्रम होंगे। इस वर्ष 9 और 10 सितंबर को नई दिल्ली में जी ट्वेंटी देशों का शिखर सम्मेलन निर्धारित है। इस नई दिल्ली के फिर से सुने, इसे नई दिल्ली के द्वारका स्थित अत्याधुनिक India International Convention and Expo में आयोजित किया जाना है। इसे देखते हुए आकाशवाणी कई कार्यक्रमों का आयोजन कर रही है। दक्षिण कश्मीर के कुलगाम जिले में हल्ला में वन क्षेत्र में कल शाम आतंकियों के साथ संघर्ष में तीन सैनिक वीरगति को प्राप्त हो गए हैं। हल्ला के ऊपरी इलाकों में आतंकियों की मौजूदगी की सूचना मिलने पर सुरक्षा बलों ने अभियान शुरू किया था। मौसम विभाग ने अगले चार से पाँच दिनों के दौरान उत्तराखंड, उत्तर उत्तरी प्रदेश, बिहार, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में तेज से बहुत तेज बारिश का अनुमान व्यक्त किया है। विभाग ने अगले पाँच दिनों के दौरान पूर्वोत्तर क्षेत्र में और अधिक वर्षा की संभावना व्यक्त की है। अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर में भी तेज से बहुत तेज वर्षा होने के आसार हैं।
किदाम्बी श्रीकांत और PV Sindhu Australian Open badminton tournament के सिंगल्स क्वार्टर फाइनल में पहुँच गए हैं। किदाम्बी ने पुरुष सिंगल्स के दूसरे राउंड में चीनी ताइपे के सु लियांग को 21-10, 21-17 से हराया। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।